ये युद्ध कहां तक पाला जाए, ये द्वंद्व कहां तक टाला जाए, ये युद्ध कहां तक पाला जाए, ये द्वंद्व कहां तक टाला जाए, तू भी है राणा का वंशज, फेंक जहां तक भाला जाए, फेंक जहां तक भाला जाए। नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का School Siksha के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म में। तो आप बैकग्राउंड देख करके समझ ही गए होंगे कि आज हम लोग CHS का बेसिकली जीके पॉलिटी सेक्शन के सिलेबस को डिस्कस करना चाह जा रहे हैं। इस पूरे सिलेबस में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप ये सिलेबस जो है नाइन्थ और इलेवेंथ का सिलेबस थोड़ा डिफरेंट होने वाला है। टेंथ तक तो आप बेसिकली सोशल साइंसेस पढ़ते हैं, जहां पे आप हिस्ट्री, उसके बाद पॉलिटी या फिर आप सिविक्स कहें और ज्योग्राफी को पढ़ते हैं, ठीक है, उसमें इकोनॉमिक्स का भी पोर्शन रहता है। लेकिन जैसे ही आप इलेवेंथ में एंट्रेंस देने जाते हैं तो वो आप डिवीजन जो है सेक्टर वाइज हो जाता है, आपके ग्रुप वाइज हो जाता है। जैसे कि आप या तो मैथ्स ग्रुप में रहते हैं, या फिर बायो ग्रुप में रहते हैं, या फिर ह्यूमैनिटीज की तरफ, आर्ट्स की तरफ चले जाते हैं, या फिर आप कॉमर्स की तरफ चल जाते हैं। तो इसीलिए आज मैं जो सिलेबस डिस्कशन करूंगा वो बेसिकली तीनों ग्रुप के लिए, मैथ्स के लिए जो मैथ्स बायो है उसके लिए, उसके बाद ह्यूमैनिटीज आर्ट्स के लिए और कॉमर्स, तीनों के लिए जीके पॉलिटी से क्या सिलेबस रहता है, उसके क्या इंफेसिस या इंपैक्ट रहते हैं उस पूरे एग्जाम पे, इन सारी चीजों पे मैं बात करने जा रहा हूं। तो स्वागत है और चलिए एक बार देख लेते हैं कि कैसे आपका सिलेबस रहता है। सिलेबस से पहले मैं आप लोगों को इसके वेटेज के बारे में बताना चाहूंगा, ठीक है। होता क्या है कि जैसे ही आप 11th के एंट्रेंस एग्जाम को देते हैं, आपको बेसिकली अपने आप को डिवाइड करना होता है तीन सेक्टर में। या तो आप मैथ्स बायो ग्रुप में जाएंगे, या फिर आप कहां जाएंगे, आप आर्ट्स डोमेन की तरफ जाएंगे, या फिर आप कॉमर्स डोमेन की तरफ जाएंगे, ठीक है। इन सब में जीके पॉलिटी से क्वेश्चन सबसे ज्यादा कहां से पूछे जाते हैं, मतलब सोशल साइंसेज आर्ट्स में जो है इस ग्रुप में आपका जीके पॉलिटी, ठीक है। मैं यहां पे जीके पॉलिटी क्यों लिख रहा हूं, बस पॉलिटी क्यों नहीं लिख रहा हूं, क्योंकि स्टैटिक जीके के भी पोर्शंस आते हैं। दूसरी चीज यहीं पे हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इनके जो है क्वेश्चन सबसे ज्यादा आर्ट्स में आते हैं, ठीक है। तो इनके लिए ये जो वीडियो है ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। वैसे इंपॉर्टेंट सबके लिए है क्योंकि सब में आते हैं, ठीक है। ये जब हम लोग ट्रेंड एनालिसिस बताएंगे तो उसमें मैं बताऊंगा कि कितना जो है मैथ्स ग्रुप में आता है क्वेश्चन, कितना जो है कॉमर्स ग्रुप में आता है, ये सारी चीजें हम लोग बताएंगे, ठीक है। दूसरी बात, कॉमर्स ग्रुप की तरफ जब हम आएंगे तो आर्ट्स में जितने क्वेश्चन आते हैं उससे थोड़ा बहुत ही कम क्या रहता है आपका कॉमर्स में ये पूरा पोर्शन आता है, मतलब कि सेकंड जो है ये रहता है, और सबसे कम जो है मैथ्स और बायो ग्रुप में आता है। जब मैं सबसे कम कहता हूं इसका मतलब ये है कि आता है लेकिन कम आता है।
और एक भी क्वेश्चन अगर किसी एक पोर्शन से आए तो वो पोर्शन इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्यों? क्योंकि एक एक क्वेश्चन एक एक नंबर के लिए आपके चयन होने न होने में फर्क डाल देता है, ठीक है। तो इसमें बेसिकली जो पोर्शन आता है वो जीके जीएस का पोर्शन आता है, ठीक है, लेकिन इन सारे डोमेन्स में आपके डोमेन्स को इंक्लूड करता है, ठीक है। दूसरी चीज, अब तक अगर हम लोग बात करें कि किस तरह से ट्रेंड्स बदले हैं, तो अभी तक क्या रहा है, अभी तक तीनों डोमेन्स में जो है, पहले तो आर्ट्स और कॉमर्स का एक साथ होता था, लेकिन अब कुछ सालों से वो भी बदल हो, बदल चुका है, अब अलग-अलग होते हैं एग्जाम। लेकिन एक चीज देखी गई थी पहले कुछ सालों में, ठीक है, या फिर बहुत पहले कोविड से पहले की बात करें तो ट्रेंड ये था कि जो क्वेश्चंस आते थे वो स्टैटिक जीके के पोर्शन से मैक्सिमम आते थे, ठीक है, एनसीईआरटी को कवर अप उतना नहीं करते थे ये लोग। लेकिन लास्ट ईयर को अगर हम लोग देखें तो एनसीईआरटी क्या रहा है, इनके लिए एक की बुक रही है, ठीक है। किसी भी एग्जाम में लास्ट ईयर इन्होंने एनसीईआरटी को फॉलो करना स्टार्ट कर दिया है, तो हमें इस सिलेबस में उसको भी फोकस करना होगा, ठीक है। तो चलिए सिलेबस देखते हैं। जब हम सिलेबस देखेंगे तो बेसिकली मैंने बताया कि हम लोग मैथ्स और जो बायो ग्रुप है उनका जीके जीएस का पोर्शन रहता है, स्टैटिक पोर्शन रहता है, वो सिलेबस के लास्ट में मैं बताऊंगा कि उनका कौन सा पोर्शन रहता है, ठीक है। इसीलिए क्लास इलेवेंथ का सिलेबस जो है बेसिकली आर्ट्स और कॉमर्स ग्रुप में क्या है, वो मैक्सिमम पोर्शन में बटा हुआ है, ठीक है। इनके में ये क्वेश्चन सबसे ज्यादा आते हैं। सबसे पहली चीज, ठीक है, कॉमर्स और आर्ट्स ग्रुप दोनों के लिए हम लोग क्या करेंगे, दोनों के लिए हम लोग यहाँ पे एनसीईआरटी को फॉलो करेंगे, ठीक है। सबसे पहले हम लोग एनसीईआरटी के जो पॉलिटी बुक है, ठीक है, या फिर जो सिविक्स का बुक है आप लोग का, हम लोग उसको फॉलो करेंगे। उसके जितने चैप्टर्स हैं, चाहे वो पावर शेयरिंग हो, फेडरलिज्म हो, ठीक है, उसके बाद आपका जेंडर रिलीजन कास्ट हो, पॉलिटिकल पार्टीज हो, ठीक है, या फिर आउटकम ऑफ डेमोक्रेसी हो, इन पांचों चैप्टर को हम लोग क्या करेंगे, कवर अप करेंगे। अब कवर अप कैसे करेंगे सर? अगर हम लोग किसी एक चैप्टर को पढ़ रहे हैं, अगर हम लोग पावर शेयरिंग को पढ़ रहे हैं, अगर हम लोग श्रीलंका और बेल्जियम के केस स्टडी को पढ़ रहे हैं, तो हम लोग कोशिश करेंगे कि इस चैप्टर से कितने मैक्सिमम क्वेश्चन आ सकते हैं या अभी तक कितने क्वेश्चंस आए हैं, उनको भी देखेंगे कि किस तरह से क्वेश्चन आ सकते हैं और कितने क्वेश्चंस अभी तक आए हैं, ठीक है, ताकि आपके पास एक क्लैरिटी रहे कि अगर हम कोई एक चैप्टर पढ़ रहे हैं, एक पार्ट पढ़ रहे हैं, तो वो जो चैप्टर है उससे किस तरह के क्वेश्चन और कितने क्वेश्चन आ चुके हैं। दूसरी चीज, हम लोग जब ये पढ़ेंगे तो तीन अप्रोच से पढ़ेंगे। पहला, एक तो हम लोग बुक पढ़ेंगे, दूसरा बुक से हम लोग स्टैटिक पोर्शन को जो है कंपेयर करेंगे या फिर उसको जोड़ने की कोशिश करेंगे। अगर हम लोग यहाँ पे फेडरलिज्म पढ़ रहे हैं तो हम लोग फेडरलिज्म से पढ़ने की कोशिश करेंगे आर्टिकल 50 को, जो कि आर्टिकल 50 कहता है कि लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव क्या होना चाहिए, वो सेपरेट रहने चाहिए।
ठीक है। तो इसको भी हम लोग देखेंगे कि कैसे हम लोग उसको कनेक्ट कर पा रहे हैं। और तीसरे तरीके से हम लोग क्या देखेंगे, और तीसरे तरीके से देखेंगे कि इस पोर्शन से क्या करंट अफेयर से कुछ पोर्शन जुड़ रहा है कि नहीं, क्योंकि करंट अफेयर से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो तीनों तरह से हम लोग इसको क्या करेंगे, कवर अप करेंगे ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। एक बार जब हम लोग एनसीईआरटी कवर अप कर लेंगे तो उसके बाद हम लोग चलेंगे आपके स्टैटिक जीके की तरफ, स्टैटिक पॉलिटी की तरफ, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है और तीनों डोमेन्स को यह पढ़ना है, चाहे वो मैथ्स ग्रुप हो, आर्ट्स ग्रुप हो और कॉमर्स ग्रुप। और आर्ट्स और कॉमर्स ग्रुप को तो इसको छोड़ना ही नहीं है एकदम से, ठीक है। इसमें हम लोग क्या पढ़ेंगे, इसमें हम लोग बेसिकली इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को पढ़ेंगे। तो सर क्या इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में हम लोग पूरे एक एक आर्टिकल को पढ़ेंगे कि चौदह का बी, पंद्रह का सी, ये सब क्लॉज क्या कहते हैं, या फिर आपको तो अभी समझ में भी नहीं आ रहा होगा। कोई दिक्कत परेशानी की बात नहीं है, क्योंकि हम लोग इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है क्या, संविधान होता क्या है, संविधान में अनुच्छेद क्या होते हैं, कौन सा अनुच्छेद इंपॉर्टेंट है, इन सारी चीजों को पढ़ेंगे, ना कि बहुत ही ज्यादा आपको अभी ही मैं लॉयर बना दूंगा या फिर बहुत बड़ा फिलोसोफर बुद्धिजीवी बना दूंगा, ठीक है। तो इसमें हम लोग क्या पढ़ेंगे, हम लोग देखेंगे कि भारतीय संविधान होता क्या है, भारतीय संविधान होता क्या है, संविधान क्या क्या होता है, ठीक है। उसके बाद उसकी प्रस्तावना क्या है, ये कैसे संविधान बना, कब बना, क्या क्या किसके किसके योगदान रहा, इस सारी चीजों को हम लोग देखेंगे। फिर देखेंगे कि क्या हमें जो संविधान मिला उसमें कुछ हमारे मौलिक कर्तव्य हैं, क्या हमें कुछ मौलिक अधिकार मिले हैं, इन सारी चीजों को देखेंगे। क्या सरकार को कुछ करने के लिए हमारे संविधान में लिखा गया है, तो इन सारी चीजों को हम लोग कवर अप करेंगे। उसके बाद हम लोग संसद को देखेंगे, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। देखिए ये जो तीन टॉपिक है ये आपका जीके पॉलिटी में सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट हो जाता है पार्लियामेंट तक का, ठीक है। कि संसद में लोकसभा, राज्यसभा, राष्ट्रपति, बहुत लोगों को पता नहीं रहता कि राष्ट्रपति भी इंडियन पार्लियामेंट का एक अभिन्न हिस्सा होते हैं। तो उस पोर्शन को भी क्या करेंगे, उस पोर्शन को भी हम लोग कवर अप करेंगे। फिर हम लोग क्या करेंगे, फिर हम लोग एक सरसरी निगाहों से जो है आपका राज्य के सांसद, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट और आखिरी में कुछ भी जो बचा खुचा रहेगा, ठीक है, जो भी जीके जीएस के तौर पे बचा रहेगा हम लोग उसको कवर अप करेंगे। तो आपको लगेगा कि सर ये चैप्टर तो बहुत ज्यादा लग रहा है, ठीक है, ये बहुत ज्यादा जो है क्या है, ये बहुत ज्यादा सिलेबस है, तो ऐसा मत सोचिएगा, क्योंकि ऐसा जो है आपके पुराने भाइयों ने भी, बहनों ने भी क्या किया था, सोचा था, ठीक है। जो आपके सीनियर से जो सेलेक्टेड हो चुके हैं उन्होंने भी सोचा था, लेकिन वो हमसे बने रहे और लास्ट तक वो क्या हुआ, लास्ट तक इतने सारे बच्चे क्या हुए, हमसे सेलेक्ट हुए, ठीक है। आपको पता होगा कि हम लोग सबसे ज्यादा सिलेक्शन देने वाले प्लेटफॉर्म है और CHS में नंबर वन प्लेटफॉर्म हम लोग हैं, ठीक है। तो कैसे कवर अप करना है, क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए, कैसे करना है, आगे कैसे पढ़ेंगे उसके बारे में भी मैं आपको वीडियो बनाऊंगा। मैं आपको ट्रेंड एनालिसिस बताऊंगा कि किस साल कैसे कैसे क्वेश्चंस आया है। तो बस आपको बने रहना है और आपको बस इतना मेहनत करना है कि एक दिन हम लोग फिर आपका यहाँ फोटो हो और आपको दिखाएं। बाकी आपको पता होगा कि अभिमन्यु बैच लॉन्च हो चुका है और अगर आप अभिमन्यु बैच को ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं वहां पे और हम लोग वहां पे धीरे धीरे इन सारे सिलेबस को डिटेल और अच्छे तरीके से कवर अप करेंगे। ठीक है, वहां पे आपको प्रॉपर स्टडी प्लानर मिल जाएगा कि इतने दिनों में हम लोग कब कल कर लेंगे सिलेबस को। वहां पे आपको बाकी चीजें मिलेंगी, डीपीपी मिलेंगी, टेस्ट सीरीज मिलेगा, क्विज मिलेगा, ठीक है, सारी चीजें, पीडीएफ मिलेंगे, नोट्स मिलेंगे, बहुत चीजें मिलेंगी। तो आप अभिमन्यु बैच को भी ज्वाइन कर सकते हैं। उम्मीद है कि ये वीडियो और ये सेशन आपको अच्छा लगा होगा। बाकी के वीडियोस के लिए बने रहिए। Thank you so much.